एक जंगल में एक सेर रहता था उसको बहुत भूग लग रही थी और जंगल में बहुत गर्मी थी इसलिए शेर को और तेर भूग लगने लगी तभी सेर को एक घरगोस के पीछे पढ़ गया तभी बागते बागते उसकी नजर एक हिरण पढ़ी सेर ने खरगोश को छोड़कर हिलन के पीछे पड़ गया हिलन लेक पेड के पीछे गुपत गया सेर ने उसको देख लिया था वो दीरे दीरे हिलन को पाई हिलन के पास जाने लगा हिलन को सेर की आहट की आवाज आ गई फिर हिलन नो ग्यारा हो गया सेर चत्रुष्ट हो गया रोड इसको बहुत अफसोस हो रहा हो वोने लगा कि बड़े बड़े के चक्कर है उसको कुछ नहीं मिला